ने ये रिकमेंडेशन दी थी, सत्रह सौ सत्ताईस का बाईस का रेट चल रहा था, वहां से अब तक सौ पॉइंट से ज्यादा का की गिरावट आ चुकी है। आज आपका फोर्थ टारगेट भी, तो अब यहां से और प्रेशर है क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा के भी आज नंबर्स देखे थे हमने, वो दूसरे बैंक्स के मुकाबले अपडेट कमजोर रहा है।
नहीं देखिए नेहा, दो चीज़ें इसमें। हमने जब बोल्ड कॉल खरीदने का दिया था तब सबको बेचना था, तब H D F C bank के जो दो क्वार्टर पहले रिजल्ट्स आए थे और उस रिजल्ट्स के बेसिस पे सबको लगता था बहुत ख़राब है बहुत ख़राब है, तो हम तब हमने चौदह सौ रुपये के आसपास हमने बोला कि अब यहाँ पर लेने का टाइम है।
हाँ।
उसके बाद से स्टॉक धीरे धीरे रिकवर हुआ। रिकवर होने के बाद एम एस सी आई इंडेक्स की बातें आई, वो सब हुआ, एफ I S की होल्डिंग कम हुई है, साढ़े सत्रह सौ सत्रह सौ पचहत्तर के आसपास पहुँचा भी, ठीक है, वहाँ फुली प्राइस हो गया। और उसके बाद अगर ये वाली परफॉर्मेंस आती तो हमें लगता है कि फिर ये प्रॉफिट बुकिंग, ये कॉल प्रॉफिट बुकिंग की क्लियर करती है ट्रेडर्स के लिए शॉर्ट करने के लिए। आ, और प्रॉफिट बुकिंग की कॉल भी मैंने उन लोगों को दी जिन्होंने पिछले दो क्वार्टर में खरीदा है। जिन लोगों का दो साल पहले का खरीदा हुआ है, दो साल बाद आगे तक उन्हें नहीं बेचना, उनको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये उन लोगों के लिए है। सो I think अब और गिरेगा जो आपका सवाल है, इसका जवाब ये कि अब ये स्टॉक भी इग्नोर करने लायक हो गया, इसको छोड़ दीजिए, अभी कुछ मत करिए, इसको अब हम रिजल्ट देख के डिसाइड करेंगे।
ठीक है,
अब H D F C bank में जो नया बाय या सेल का कॉल लेना होगा, क्योंकि हमारे टारगेट सारे हासिल हो गए। अब टारगेट हासिल होने के बाद भी उसमें मतलब क्या, मतलब आप उसका क्या मतलब पूरा आ, क्या करोगे अब आप, हो गया ना, छोड़ो ना भाई, हर चीज़ को कितना मारोगे, करेक्ट। सो मेरा पॉइंट सिंपल है कि अब H D F C bank के रिजल्ट देखेंगे, रिजल्ट के बाद मैनेजमेंट की कमेंट्री सुनेंगे, कमेंट्री अच्छी नहीं आती, रिजल्ट अच्छे नहीं आते, तो हम फिर ये सोचेंगे ये वापस पंद्रह सौ चौदह सौ की रेंज में आ रहा है। और अगर ये सब ठीक होता है कि भाई ठीक है, कोई इशू नहीं है, हम मैनेज कर लेंगे, बेहतर हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, वापस साढ़े सत्रह सौ अठारह सौ की रेंज में पहुंचेगा, हम उस हिसाब से कॉल लेंगे। अभी हर बार हर वक्त किसी स्टॉक पे कोई कॉल लेना या डायरेक्शन लेना ज़रूरी थोड़ी है,
करेक्ट, ठीक है।
ठीक है ना। हर भाव में कोई खरीदना या बेचने का डिसीजन लेना जरूरी थोड़ी है। जहाँ डिसीजन बनता है वहाँ लेंगे, जहाँ नीचे में लेने का डिसीजन बनता था लिया, जहाँ ऊपर में बेचने का डिसीजन बनता था बेचने का भी दिया। अब हम डिसीजन के लिए दो चीज़ों का इंतजार करेंगे, रिजल्ट और कमेंट्री, उसके बाद लेंगे। हाँ, एक चीज़ जरूर है, वो ये कि एक्सिस बैंक हुआ या एस बी आई हुआ, ये थोड़े ढीले रह रहे हैं और ढीले रहेंगे भी। मुझे लगता है क्वार्टरली अपडेट में एक शायद आई सी आई सी आई बैंक बच जाए, बाकी बैंक्स के लिए मुश्किल होगी। आपने देखा ए you small देखा आज, आपने बैंक ऑफ बड़ौदा देखा, मज़ा किसी में नहीं आया आपको, करेक्ट। इंडसइंड देखा, स्टॉक घटे नहीं घटे, क्योंकि स्टॉक हो सकता है पाँच सात टका पहले घटा हुआ है तो ना घटे, वो एक अलग बात है। इंडसइंड बैंक इसलिए शायद गिरा नहीं क्योंकि थोड़ा पहले गिरा हुआ था। So I think quarterly numbers ऐसे नहीं आ रहे कि जिसको कूदते देखते आप कूद के बैंक खरीदे कि भाई मैं तो मुझे लेना ही लेना है, दो परसेंट छोड़ो मैं तीन परसेंट और पाँच परसेंट भी ऊपर ले लूँगा, ऐसा तो मन किसी का नहीं हो रहा। सो, इसलिए आराम से वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन में रहिए, कोई हड़बड़ी।